केशन चैनल में आप सभी का स्वागत है 24 अप्रेल 2020 के इपार्टन करेंट अफेर हम लोग इस वीडियो लेक्षर स्रीज में जानने वाले हैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे चलिए शुरू करते हैं इस लेक्षर को दुनिया भर में करोना वाइरस के जो केसिस हैं वो है 26,99,818 और मरने वालों की संख्या 1,90,000 के पास पहुँच चुकी है और ठीक होने वालों की संख्या है 7,41,104 दुनिया भर में अमेरिका की स्तिती बहुत ही खराब है आप देखिएगा 8,70,000 को भी आंकडा क्रोस कर चु की होगी और बात करता हूँ मैं टॉप 10 कंट्रीज में तो नवे नमबर पे चाइना बार है जहां से यह वाइरस स्टार्ट हुआ था अब चाइना किस्तिती बहुत बहुत अच्छी है आप खुद देखिएगा कि 5-10 केस नए आ रहे हैं रोज यहां पे और जितने नए आ हैं उतने रिकवर हो भी जाते हैं यहां पे तो सबसे अच्छी बात तो यह भी है यहां पे तो सबसे इपार्टन बात यह है कि हमारे इंडिया की अंदर जो है वो कन्फर्म केस जो है वो भी तेजी से बढ़ रहे हैं 23,000 का अकड़ा कर चुका है और मरने वालों की देख रहा हूँ मैं कि इन दिनों में सबसे ज़ादा एक दिन में केस आये हैं 778 केस एक दिन के अंदर देखने को मिले हैं दो नमबर पे गुजरात है तीर नमबर पे दिल्ली है भारत की स्थिती भी बेहद खराब होती दिखाई दे रही है किस राज्य सरकार ने जोग और विकरी पर रोक लगाने वाला राज्य है जारखंड सी ऑप्शन सही है इसके उसन का हमारा गभराईगा नहीं इसमें हर्याना राज्या नहीं है क्योंकि अगर हर्याना होता तो हो सकता है कि कुछ कन्याओं का दिल दहल जाता सोच रही होंगी कि सर जी बीडी पी बीना हम रह कैसे सकते हैं तो बेटा घबराईगा नहीं आप अर्याना में आप राम से बीडी पीएगा गुटका खाईएगा जर्दा लगाईएगा सुखरी के खाईएगा चलिए का मजा कर रहा हूं जारखंड राज्या की बात कर रहे हैं जारखंड ने ऐसा क्यों किया क क्योंकि जहां कोई गुटका खाके थूकता है, तो थूकने से ही, क्योंकि ये ड्रॉपलेट से ही वाइरस फैलता है, तो इसी वज़े से थूकने से क्रोनाव वाइरस फैलने का खत्रा बढ़ रहा है, सार्जनिक जगों पे लोग थूक रहे हैं, तो उससे थोड़ा और इनक्रीज हो सकते हैं, इस वज़े से जहारकंड ने ये निरने लिया है, बात करता हूं, जहारकंड की तो मैप में देखिया है, ये है जहारकंड, जहारकंड राज्ये में गंगा नदी सबसे कम भैती है, सबसे ज़दा यूपी में भैती है, सबसे कम जहारकंड में भैती ह ये भी आपको याद रखना है जारकंड की स्थापना 15 नवंबर 2000 को हुई थी एरिया जो है वो 79714 वर्ग किलोमीटर है मुख्य मंत्री हेमंत शोरान है राजधानी रांची है और जन सिंक्या 3.1 क्रोड है अगला सवाल है कि भारत की सबसे बड़ी IT कंपनी TCS किस देश का पह सबसे बड़ा या 100% डिजिटल बैंक लॉंच करने वाली है यह भारत की सबसे बड़ी कंपनी है TCS का फुल फूम है Tata Consultancy Service और इसराइली वित मंत्राले ने इस बैंकिंग सेवा ब्यूरो का निर्मान करने के लिए TCS को चुना है जिसका मेन मकसद यह है कि बैंकिंग छेतर म करीब 40 वर्स में इसराइल के बैंकिंग में लाइसंस पाने वाला यह जो पहला बैंक है इसराइली बैंक और इसकी सुरुआत जो हुई थी वो 2021 के अंदर हो जाएगी यह पूर्ण डिजिटल बैंक जो है बनना या काम करना और बात करूं मैं इस TCS के CEO कोन है उनका नाम है राजेस और हेड़कॉर्टर TCS का है मुंबई में इसराइल को देखिएगा मैप में आप लोग यह है इसराइल इसराइल की रास्टरपती का नाम है रिवलिन इसराइल की राजधानी है जेरुसेलम जन सेंग्या है आठ आठ दसमलव आठ लाक दो हजार अठारा तक है यह प्रैमिनिस्टर यहां के हैं बेंजामिन नेतनेहायू अगला जो हमारा क्यूस्चन है कि अंग्रेजी भासा दीवस कब मनाया जाता है अंग्रेजी भासा दीवस हर साल मनाया जाता है 23 अप्रेल को एव आप्शन साही इस क्यूस्चन का हमारा देखो 23 अप्रेल को विलियम स एक्षपियर की जरमतिति तथा मृतितिति होने के कारण ही इस दिवस को मनाया जाता है। अंग्रेजी भासा एक ऐसी भासा है जो अलग-लग देशों में संस्कृति से आने वाले लोगों को आपस में जोडती है। बलकि अंग्रेजी भासा इंग्लिस लांग्वेज छे भासाओं में सामिल है उन छे भासाओं में सामिल है जिनने स्विक तरास्टर याने के युवन्नों ने दिवस के रूप में घोसित कर रखा है। अंग्रेजी दुनिया की तीसरी सबसे ज़्यादा बोलने वाली भासा है और बिजनस और एजुकेशन में भी सबसे ज़्यादा इस भासा का परचलन है अच्छे ये तीसरी सबसे ज़्यादा बोलने वाली भासा है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखके बताईएगा प पहली सब ज़्यादा कौन सी बोली जाती है दूसरी सब ज़्यादा कौन सी बोली जाती है ठीक है अगला हमारा क्यूस्त है कि किस खिलाडी को I am badminton जागरुकता अभिहान के लिए brand ambassador चुना है तो I am badminton जागरुकता अभिहान के लिए brand ambassador चुना है पीवी सिंधु को, भी options है ये इस question का हमारा, कल मैंने आपसे question पूछा भी था, पीवी सिंधु 2016 में रियो आलम्पिक में रजत पदक विजिता है, इनके कोच का नाम है पुलेला गौपीचंद, विश्व चैंपियन पीवी सिंधु ने इनके साथ में आठ खिलाडियों को विश्व बैडमिंटन महासंग के आयम बैडमिंटन जागरुता अभियान के लिए अंबेस्टर चुना गया है, इनकी ब्रेंड अंबेस्टर ये है, पीवी सिंधु के इलावा कनेड़ा के मिशेल ली, चीन के जहेंग वी इ, हूंग हुआउ के कियोंग, इंग्लेंड के जैक शेपर्ड, जर्मनी के वालैस्का, हांग कांग के चान यूवन और जर्मनी के मार्क, जैबलर जो हैं ये लोग सामिल हैं, और इसका एक मेन मकसद ये है, कि लोगों की तरफ जो है, बाड्मिंटन खेल का थोड़ा सा रुज़ान करना, और खेल को थोड़ा इमानदारी से है, साफ सुत्रे तरीके से, मतलब मन से थोड़ा सा, कोई भेदभाव नहीं, कोई किसी से चालबाजी ना करके गेम को खेलना अगला हमारे क्यूशन है कि सुप्रिम कोट ने किस राज्य के स्टी उमीदवारों के लिए सो परतिसत आरक्षन परदान करने के आदेश को जो है, वो निरस्त कर दिया है, तो अभी हाली में हंड़र परसंट जो आरक्षन था, वो देने का एक आदेश था, वो रद कर दिय है, आंदर परदेश के, आंदर परदेश राज्य के लिए, सी ओप्षन सही है, इस क्यूशन का हमारा, और न्याई मूर्ती, अरुन मिस्रा की अगुवाई, और उनके साथ में पांच जजों की जो बेंच थी, उन्होंने आंदर परदेश के राज्य पाल दवारा जारी किय सरकारी आदेश जो है, उसको रद किया है, और अनुसुचि जन जाती, सैडूल ट्राइब यानिगी, उनके सिक्षकों के लिए आयक्षन की पुष्टी की गई थी, और सुप्रिम कोट ने साथ ही आंदर परदेश और तेलंगाना सरकार दोनों पे जुर्माना भी लगाया ह है, ठीक है, कि सो प्रसेंट अगर आरेक्षन हुआ तो मतलब बाकी लोग क्या करेंगे भई, आंदर परदेश की बात करें हम लोग, तो ये है माप में देखिएगा, आंदर परदेश, आंदर परदेश की राजधानी अमरावती है, और आने वाले समय में अमरावती बनेग भारत की अंडो की टोकरी हधराबाद को कहा जाता है, हधराबाद मुसी नदी के किनारे एक क्यूसन और है, जो आपको याद रखना है, अगला जो हमारा सवाल है, कि वैन विल पी-म नरेंदर मोदी होल्ड इस थर्ड वीडियो कंफरेंस विद दा चीफ मिनिस्टर अन करोन वाइरस लोगडाउन, आप सभी को पता है, तो टाइम पहले ही जो है, वो सभी राज्यों के मुख्य मंत्री के साथ में वीडियो कंफरेंसिंग के एक मीटिंग हो चुकी है, अल्रेडी दो मीटिंग हो चुकी है, अब तीसरी मीटिंग जो होने वाली है, 27 अप्रेल को, भी के लिए इसी पे विचार करने के लिए, अगर मुझसे कोई सवाल पूछता है, मुझसे सवाल पूछ भी रहे हैं, बहुत सारे स्प्रेंट किसरी ये लोगडाउन कब खतम होगा, क्या 3 मई को खतम होगा, पहली तो बात ये खतम करना चाहिए ही नहीं 3 मई को, उसका सबसे बड़ा कारण है, क्योंकि आप सभी को मैं करन्ट अविर पढ़ाने से पहले रोज जो है, वो लेटेस्ट अपडेट बताता हूं, दुनिया भर की और दुनिया भर के देशों की अलग अलग और इवन हमारे भारत के राज्यों तक की बताता हूं, तो आप खुद देख पा के जहांपर ऑटमेटी काम होते है, तो उन चीजों का ओपन कर देना चीह है, या अलग मेंडेल की असे डिस्टेंसिंग को ओपन हो सके, या किसी भी तरिके से फ्लानिंग कर के तो उनको जरूरी चीज़ों का ओपन कर देना चीह है, बागी आम-जंता की जितनी भी चीजे clapping जहां पर भीड भाड़ हो, उनको एक बार के लिए बंद रखना ही चीए, ये मेरा पर्सनल आपिनी नहीं है, देखो मेरा सरकार से या कोई ऐसा कुछ नहीं है, ये तो मेरी सोच हो सकता है, इसमें कोई डिफर भी हो, अगला हमारा सवाल है कि, two cats test positive for the coronavirus in which city of the United States, दो बिलियां जो है, उनको coronavirus हो गया, भी, इन म्याओं को coronavirus हो गया, ठीक है, म्याओं म्याओं को, और तो अब इनको coronavirus हुआ है, ये कोन से अमेरिका के सहर की है, ये नियॉक सहर की है, दो बिलियां, जिनको जो है, क्रोना positive मिला है, क्रोना वाइरस क्या पालतू जानवरों को हो सकता है, इसके ओपर मैं आपके लिए डिटेल वीडियो लेके आऊंगा, बहुत जल्द ही, नियॉक जो है, वो सबसे ज़ादा अबादी वाला है, सब ज़ादा अभी फिलाहल के लिए coronavirus संकरमित भी वही है, अमेरिका का और अमेरिका की राजदानी Washington DC है, currency अमेरिकी डॉलर है, Who has been appointed as the new head of National Shipping Board, National Shipping Board के नए अद्यक्स कोन बने है, तो ये नए अद्यक्स बने है, मालिनी शंकर, ये options है, हमारा, ठीक है, मालिनी शंकर जो है, ये shipping की पूरो महानिदेशा के रही है, इनको राश्ट्रिय शिपिंग बोर्ड के नए प्रमुक के रूप में नुक्त किया गया है, और भारतिये shipping से सम्मदित जितने भी मामले है, वो एक सवच सलहाकार के ठीक है, 1958 के दौरान इसमें थोड़ा पुंदर गठाएं भी किया गया था, नेमलिक्त में से किसने बताया है कि भारत में वायू परदूशन 20 साल के निचले स्तर पे पहुंच गया है, करोना का एक positive fact जो देखने को मिल रहा है, वो ये है, कि परदूशन काफी कम हो गया, ब वैसे ही अमेरिका में नासा है, नासा की स्थापना हुई थी, 1958 को हुई थी, ठीक है, जुलाई 1958 को हुई थी, इसका हेड़कॉर्टर है अमेरिका के अंदर, अगला जो हमारा क्योशन है, निमन में से विश्व पुस्तक और copyright दिवस कब मनाया जाता है, वर्ड बुक डे और copyright डे जो है, यह मनाया जाता है, 23 अपराइल को ही, यह options आई है, इसक्योशन का हमारा, देखिया, किताबें क्या होती है, किताबें हमारी human creativity जो होती है, हमारी जो desires होती है, हमारी जो idea होती है, हमारी जो knowledge होती है, उसको दूसरे लोगों तक share करने का एक माध्यम है, तो उन्ह चीजों के लोगों से जाग रुकता पैदा करना, लोगों को और लिखने के लिए प्रेरीत करना, इन चीजों के लिए यह दिवस मनाया जाता है, इस दिवस को जो है, वो UNESCO ही जो है, वो verify कर चुका है, United Nations Educational Cultural and Cultural Organization जो है, उन्होंने इसको verify कर चुका है, वो, हाली में New Development Bank भा को एक बिलियन डालर की जो है, वो साहिता प्रदान करेगा, इस COVID-19 वाइरेस जो है, इससे लडने के लिए, बेसिकली New Development Bank जो है, यह BRICS Development Bank भी इसका दूसरा नाम है, इसका Headquarter संगाई चाइना में है, केवी कमात इसके President है, पहले President भी केवी कमात है, इसकी स्तापना 15 जुला Brazil, R for Russia, I for India, S for South Africa, यह जो है, यह पांच रास्ट रिस्क को मिलके एक संगठन बना रखा है, इतने ही थे आज के Current Affairs, आशा करता हूँ, आप सभी अच्छे होंगे, और आपको यह वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा, इसी के साथ यह लेक्चर समाप्त होता है, धन्यवाद हसते रहना, मुस्कुराते रहना